हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of materials and going with the flow. तो देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे मटेरियल्स का कार्ड रिवर्स है, तो कहीं पैसा, मनी, फाइनेंसेस, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले इस वीक रह सकते हैं। और देखिए, जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये मसले, ये इश्यूज डिफ़र कर सकते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपकी पेमेंट्स डिले हो रही हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपका ज़्यादा खर्चा हो रहा है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जितना प्रॉफिट आपने एक्सपेक्ट किया था उतना प्रॉफिट इस वीक आपको नहीं हो रहा है। और देखिए, जो दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहीं, यहाँ पे सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र कर सकता है क्योंकि अगेन ये जनरल रीडिंग है। और देखिए, जिस भी जगह पे आप काम कर रहे हैं, जो भी काम आप कर रहे हैं, उससे रिलेटेड भी इतना कंफर्ट इस वीक रहता हुआ नहीं दिख रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि उतनी स्टेबिलिटी, उतनी सिक्योरिटी आप महसूस करते हुए नहीं दिख रहे हैं। और देखिए, ये एस का कार्ड है, एसेस टैरो में कहीं नई बिगनिंग की भी बात करते हैं। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी लेवल पे किसी तरीके की एक नई बिगनिंग या तो आप करना चाह रहे हैं या हो रही है, और उससे रिलेटेड भी छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले रह रहे हैं। और देखिए, सरफेस लेवल पे जो भी हो रहा हो, कहीं डीपर लेवल के लिए गोइंग विद the flow का कार्ड कहता है कि या तो आप इन्हीं सब चीज़ों को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं, आप बियॉन्ड द पॉइंट इफेक्ट नहीं हो रहे हैं, या फिर ये कार्ड आपको गाइडेंस दे रहा है कि आपने गोइंग विद द फ्लो वाली एनर्जीज में रहना है, जैसे चीज़ें आ रही हैं आपने उनको वैसे ही लेते जाना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए स्टार रिवर्स एंड एग्जिस्टेंस के कार्ड्स हैं।
और देखिए the star reverse का कार्ड कहीं एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड की बात करता है, कहीं अपने गोल, अपने मकसद को लेकर किसी लेवल पे डायरेक्शनलेस भी फील करने की बात करता है, जहाँ पे होता है ना, हमें लगता है कि हमें क्लैरिटी ही नहीं है कि हम क्या करें, कैसे इस चीज़ को डील करें, किस तरीके से इस चीज़ को ठीक करें। और देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट लाइफ के इश्यूज़ हो सकते हैं जिसको लेकर अगेन एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड है या फिर आप डायरेक्शनलेस महसूस कर रहे हैं। लेकिन the star के नीचे एग्जिस्टेंस का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी है जिसको आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड ये इश्यूज़, ये मसले आप महसूस कर रहे हैं। तो सबसे पहली बात Libras, negative frame of mind कभी भी हमें पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देता है, चाहे एक्सटर्नली चीज़ें जितनी भी फेवरेबल हों। तो इस चीज़ को आपने चेक करके ज़रूर करेक्ट करना है। और इसके लिए देखिए आप पॉजिटिव लोगों से कनेक्ट करें, पॉजिटिव जगहों पे जाएं, पॉजिटिव लोगों को सुनें। देखिए इतने सारे यूट्यूब में मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं जिनके साथ आप कनेक्ट करते हैं, उनको सुनें। और फिर से मैं कहूँगी कि जो भी करें इन एनर्जी से अपने आप को बाहर निकालें, क्योंकि जब आप इन एनर्जी से बाहर निकलेंगे, एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में आएंगे, तभी आप अपनी विशेस, अपनी डिज़ायर्स को भी मैनिफेस्ट कर पाएंगे। और देखिए एग्जिस्टेंस का कार्ड कहीं यूनिवर्स की तरफ से एक सपोर्टिव, एक कोऑपरेटिव एनर्जीज़ की भी बात करता है। तो अगेन देखिए यूनिवर्स का सपोर्ट आपके लिए अवेलेबल है, आपने थोड़ा सा एफर्ट करके अपने आप को इन एनर्जीज से बाहर निकालना है। एंड गाइडेंस है आप लोगों के लिए टू the सी का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड भी कहीं गोइंग विद the flow की ही बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि जैसे चीज़ें आ रही हैं आप उनको वैसे ही लें। Beyond the point you know आप कोई भी चीज़ अगर आपके हिसाब से नहीं हो रही है तो उसको लेके परेशान ना हो, आप बिगर पिक्चर देखें। और फिर से देखिए यूनिवर्स आपको सपोर्ट कर रहा है तो लॉन्ग रन में जो भी होगा वो अच्छा ही होगा। कितनी बारी शॉर्ट टर्म में या शॉर्ट रन में हम उसको नहीं देख पाते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। और यहाँ पे कार्ड्स आपको बहुत ही क्लियर गाइडेंस दे रहे हैं कि जैसे चीज़ें आ रही हैं अगेन आप उनको वैसे ही लेते जाएं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से रेड कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।